ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए होगा जिनका पढ़ाई से लेना देना है और जिनको पढ़ाने में मन लगता है। जी हाँ, क्या स्टूडेंट्स का पढ़ाई से लेना देना तो रहता है, लेकिन स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, पढ़ाते नहीं हैं। तो अगर आपका पढ़ाने में दिलचस्पी है और उसी के बदौलत कुछ कमा कमाना भी चाहते हैं, तभी ये वीडियो आपके लिए है, वरना ये आपके लिए टोटली वेस्ट ऑफ टाइम हो सकता है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको पता लग पाए कि Unacademy आखिर काम कैसे करती है, उससे स्टूडेंट्स कमाते कैसे हैं और ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके पार्ट टाइम जॉब्स के लिए। नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहेंगी जो कि कहीं ना कहीं आपके लिए बेनिफिशियल होगा। ओके, यहाँ पे कोई हंसी मजाक नहीं होगा, यहाँ पे आपको ट्रूली जानकारी दी जाएगी जो कि कहीं ना कहीं आपके पॉकेट मनी को बढ़ाए और आपके नॉलेज को भी। ओके, तो अब बात करते हैं थोड़ी इसकी हिस्ट्री के बारे में। क्या जो है 2015 में हुई थी। तीन फाउंडर्स इसके जो तीनों दोस्त थे, बहुत अच्छे ही दोस्त थे, उन्होंने मिल के इसका शुरुआत किया था और उनमें बहुत ही चर्चित रोमन सैनी जो कि यूपीएससी के कैंडिडेट रह चुके हैं और वो उन्होंने यूपीएससी में ऑल इंडिया रैंक 15 भी हासिल किया है, तो ये बहुत बड़ी बात है। ओके, उसके बाद बात करते हैं कि Unacademy से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है और आप दूसरे को कैसी मदद कर सकते हैं और उससे पैसे भी कमा सकते हैं। तो देखिए, इस इस पर मैंने अब अब एक्सपीरियंस किया हुआ है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं रह पाया क्योंकि मेरी इंटरनेट कनेक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं थी। ओके, पूरी बात आपको बताऊंगा वीडियो में, लेकिन आपको अंत तक देखिएगा तभी समझ में आएगा, वरना कहीं ना कहीं आप इसे छूट जाएगा और आप बाद में फिर कमेंट बॉक्स में पूछने लगोगे पूछने लगोगे। ओके, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, तभी आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाएगी, अथवा कहीं ना कहीं कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट छूट जाएगा। तो देखिए, मैं बात करता हूँ कि Unacademy के दो ऐप्स हैं। ओके, एक तो हो गई Unacademy की लर्निंग ऐप और दूसरी हो गई Unacademy की एजुकेटर ऐप। तो फर्स्ट जो लर्निंग ऐप है उस पर यूजुअली स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। सपोज कीजिए कि आपको आपको सरकारी मीन्स गवर्नमेंट जॉब के बारे में एसएससी, रेलवेज, एनटीपीसी या फिर आप यूपीएससी या फिर आप JEE mains, NEET, AIIMS advance, JEE advance, इन सभी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। इवन जितने भी स्टेट इंजीनियरिंग होते हैं अधिकतर के लिए भी आपको वहाँ पे सेगमेंट्स बने हुए हैं, कोर्सेज बने हुए हैं, आप उस पर्टिकुलर सेगमेंट में जाके पढ़ सकते हो। ये Unacademy लर्निंग ऐप की बात हो गई। वहीं अगर मैं बात करूं Unacademy Educator App की, तो आपके लिए अभी जो है जिस बात के लिए आप यहाँ पे आए हैं उसके लिए आपका सेकंड नंबर ऐप है जो कि Unacademy Educator App है। यहाँ पे स्टूडेंट्स नहीं बल्कि टीचर्स रहते हैं। ओके, ये टीचर्स के लिए ऐप है और यहाँ पे मोर देन फाइव थाउजेंड्स जो है वो टीचर्स Unacademy पे काम कर रहे हैं। ओके, और मोर देन टेन लाख स्टूडेंट्स जो है वो Unacademy के फॉलोवर हैं और वो कंटिन्यूअसली डेली बेसिस पे वीडियोस उनके देखते हैं और लेट्स क्रैक it का उनका जो नारा है उसे सफल बनाते हैं। ओके, तो बात करते हैं Unacademy Educator App की कि उसमें आपको क्या प्रोसेस करना पड़ता है ताकि आप जो है वो एक एजुकेटर बन पाएँ, और एजुकेटर बनने के बाद आपको पैसे कैसे मिलते हैं, क्या उसका रेवेन्यू का सोर्स रहता है, वो सब भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो देखिए, जो Unacademy Educator App है, ओके, Unacademy Educator App पे पहले आपको एक सारे जो बेसिक डिटेल्स हो गया, जैसे आपका नाम, नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपकी क्वालिफिकेशन हो गई, ये सभी आपका टीचिंग एक्सपीरियंस हो गया, ये सभी मांगी जाती है। और आपको एक तीन मिनट का डेमो देना पड़ता है। अगर आप तीन मिनट के डेमो में क्वालिफाई करते हो तो फिर आपको आगे की प्रक्रिया में जाने दिया जाएगा, वरना आपको वहीं पे रोक दिया जाएगा। मीन्स वो तीन मिनट का डेमो जो है वो आपका चेक करेंगे कि आपका पढ़ाने का तरीका कैसा है और फिर तभी वो आपको अप्रूव करेंगे। मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही जो है उनका डेमो क्वालिफाई कर लिया था। और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि डेमो उनका दे दे कर थक जाते हैं, means more than ten to fifteen attempts भी दे देते हैं, लेकिन उनका जो है वो सिलेक्शन नहीं हो पाता है। लेकिन मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही उनका डेमो क्लियर कर लिया था। लेकिन मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि मेरी जो है वो इंटरनेट स्पीड और कहीं ना कहीं वाईफाई नहीं होने के कारण मुझे Unacademy पे काम नहीं करना पड़ा। लेकिन मैं उस पर करना चाहता था क्योंकि वहाँ पे यहाँ यूट्यूब से और अदर प्लेटफॉर्म से वहाँ पे बहुत अच्छा इंसेंटिव मिलता है और वहाँ पे आपकी जो है वो रेवेन्यू सोर्स भी बहुत अच्छी होती है। ओके, तो पहले मैं बता दिया कि आपको एजुकेटर ऐप डाउनलोड करना है और उसके बाद आपको बेसिक डिटेल्स भरने पड़ते हैं और तीन मिनट का अगर आप वीडियो डेमो डेमो वीडियो अगर आप बनाते हो और आपको क्वालिफाई कर लिया जाता है, उसके बाद जो है आपको एक इंट्रो वीडियो बनाना पड़ता है एक मिनट का, और आपको अपने PAN card, PAN card mandatory है अगर आप एजुकेटर बनना चाहते हो Unacademy पे तो, तो आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए और बेसिक डिटेल्स ये सभी आप भरोगे। फिर आपके पास एक गूगल का फॉर्म आएगा, गूगल मीन्स गूगल का नहीं, गूगल फॉर्म आएगा Unacademy द्वारा। वो गूगल फॉर्म Unacademy बनाती है और लेकिन वो बनता किस प्लेटफॉर्म का है, वो गूगल पे बनता है, लेकिन बनाती कौन है, Unacademy. वो गूगल फॉर्म बहुत सारे आपने ऑनलाइन के अभी जो ज़माना है उसमें आप सभी इससे बहुत अच्छे तरह से परिचित होंगे। तो वो Unacademy के आपको जो है वो गूगल फॉर्म भरनी होगी, उसके बाद जो है वो आगे की प्रक्रिया शुरू होती है। लेकिन वहाँ पे आपको मिनिमम जो है वो गूगल फॉर्म में ए, कुछ इंटरनेट की स्पीड रहती है, means around four to five M B per second आपकी स्पीड होनी चाहिए, तभी जो है वो आप, आप Unacademy पे बन पाओगे। क्योंकि अब जो है वो आपको अपलोडेड मीन्स आप रिकॉर्ड करके वीडियोस अपलोड नहीं कर सकते हो Unacademy पे, आपको लाइव ही पढ़ाना पड़ता है। तो अगर आप लाइव नहीं पढ़ा पाओगे तो फिर Unacademy आपके लिए नहीं है। ओके, मीन्स आप सोचोगे कि जैसे ये मैं वीडियो अभी आपको रिकॉर्ड करके आपके लिए ला रहा हूँ, कोई इसमें लाइव स्ट्रीमिंग नहीं है, लेकिन Unacademy पे आपको लाइव पढ़ाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको इंसेंटिव भी बहुत अच्छी खासी मिलती है। इंसेंटिव की अगर मैं बात करूँ तो Unacademy पे टेन थाउजेंड व्यूज़ पे अराउंड थ्री टू फोर thousand रुपये मिलते हैं। थोड़ा बात को ध्यान देंगे, ten thousand views, okay, means आपने जो सपोज की कि लाइव स्ट्रीमिंग की और उससे अगर टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स ने देखा और टेन थाउजेंड मिनट्स भी हो जाएंगे, क्योंकि एक अप्रॉक्स एक मिनट का एवरेज व्यू ड्यूरेशन होना चाहिए। वैसे भी मीन्स आप मैक्सिमम 15 मिनट का एक वीडियो बना सकते हो। तो फिर आपको दस हज़ार व्यूज़ लाने होंगे तो फिर आपको तीन से चार हज़ार रुपये मिल जाएंगे। यूट्यूब का बात करें तो यहाँ बहुत घटिया है, यहाँ पे रेवेन्यू बहुत ख़राब है। मेरे चैनल पे दस हज़ार व्यूज़ पे मुझे एक डॉलर मिलता है। इससे आप समझ सकते होंगे कि कितना ख़राब है यहाँ पे और Unacademy यहाँ से कितना ज़्यादा गुना जो है वो रेवेन्यू दे रहा है। लेकिन ये बात है कि यूट्यूब पे जो है वो सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ पे टोटली सब कुछ फ्री है, कुछ पेड चीज़ को छोड़ दे तो। लेकिन वहीं यहाँ जो है वो दस हज़ार व्यूज़ पे मेरे चैनल की बात करूँ तो दस हज़ार व्यूज़ पे अराउंड वन डॉलर मिलते हैं, बहुत पुअर कंडीशन है। वही Unacademy की बात करें तो वो जो है आपको अराउंड टेन थाउजेंड व्यूज़ पे टू टू थ्री थाउजेंड रुपये दे देते हैं। ओके, तो ये जो हो गई, ये दोनों की इंसाइट्स हो गई। और इसके बाद मैं बात करूँ कि वहाँ पे जो आपको एक चीज़ और है कि आपको एक स्किल और डेवलप करनी पड़ेगी, वो है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की। ओके, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की पीपीटी आपको बनाना आना चाहिए, क्योंकि आप कुछ भी लिखोगे तो वहाँ पे आपको ऐसे बोर्ड पे कुछ नहीं लिखना होगा, आपको जो है वो सब कुछ वो जैसा पीडीएफ में आप देखते होगे, बहुत सारे आपने पढ़े भी होंगे, तो पीपीटी का नाम अगर सुना होगा तो ठीक है, और नहीं तो आप जो पीडीएफ सुनते हो तो पीडीएफ आपको बनाना होगा और उस पीडीएफ से आपको पढ़ाना होगा। ओके, आपका फेस अगर आएगा भी तो ये ये जो इतना बड़ा स्क्रीन है ना, तो उसमें छोटा सा बॉक्स में आएगा स्क्रीन आपका फोटो, और ये जो पूरा स्पेस हुआ सिक्सटीन इस टू नाइन का, तो उसमें जो है वो आपका पीडीएफ रहेगा। और उसके बाद आप मोबाइल से पढ़ा सकते हो, लेकिन मोबाइल वहाँ पे बोला गया है अभी जो ट्वेंटी ट्वेंटी का न्यू रूल्स आई है, ट्वेंटी ट्वेंटी में रूल्स अपडेट अपडेट हुई थी, तो उसके हिसाब से आप जो है उसके लिए आपके पास लैपटॉप होना अनिवार्य है, क्योंकि लैपटॉप से है जो वो लाइव स्ट्रीमिंग अच्छी होती है मोबाइल के कंपैरिजन में, क्योंकि मोबाइल में बस आपका मुंह दिखाई देता है और लैपटॉप में आपकी पासपोर्ट इतनी तक की फ़ोटो आती है। ओके, तो इसलिए वो वो लैपटॉप भी मैंडेटरी कर चुके हैं। तो ये जो है वो बेसिक इंसाइट्स हो गई कि Unacademy में आपको क्या इतने इंसेंटिव मिलते हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी दिलचस्पी हो तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए Unacademy Educator App को, और इसके बारे में आप अच्छा खासा इनकम भी कर सकते हैं एक पॉकेट मनी अपने के लिए, अपने पॉकेट मनी के लिए। देखिए शुरुआती दौर में ज़रूर ये मुश्किल होगा, लेकिन एक बात मैं बता दूँ कि अब जो बोर्ड का सिस्टम है, धीरे धीरे बोर्ड का सिस्टम जो है वो ख़त्म होगा, क्योंकि आप ही सोचो कि अगर आपको कुछ पीडीएफ फॉर्म में देखने को मिलता है मोबाइल स्क्रीन पे, जो कि प्रिंटेड हो, टाइप्ड हो, तो वो ज़्यादा आई कैचिंग होता है बशर्ते कि वो बोर्ड पे लिखा गया हो। हाँ, कुछ ऐसे चीज़ होते हैं, मैं भी मानता हूँ, लेकिन अगर उसी का अगर आप सोचो कि वो जिसी पीडीएफ में अगर आप लिख के कुछ स्कैन करके स्कैन कॉपी आपको दिया जाए और बोर्ड पे लिखा जाए, तो बोर्ड पे जो है वो ब्लर्ड इमेज आती है, इस वजह से अच्छा यूज़र इंटरफेस नहीं बन पाता है। तो आपको समझ में आया होगा कि Unacademy पे आप कैसे काम कर सक, करके अपना पॉकेट मनी निकाल सकते हो। दस हज़ार व्यूज़ शुरुआती दिनों में थोड़ा हार्ड हो सकता है, जैसे आपको एक महीने लग सकते हैं दस हज़ार व्यूज़ लाने में पहले फर्स्ट मंथ में, लेकिन जैसे जैसे आपकी ट्रस्ट बढ़ते जाएगी स्टूडेंट्स पे और आप अपने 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 जो स्पेस स्पेशलाइज्ड एरिया है उसमें मीन्स आपका जो, जैसे कि मैंने बताया यूपीएससी के लिए अलग है, जेई के लिए अलग है, ओके, एसएससी के लिए अलग है, तो आप अपना जो आपका सेक्शन है उस सेक्शन में अगर आप अच्छा करोगे तो हो सकता है आपको प्लस सब्सक्रिप्शन दे दिया जाए। और कितने ज़्यादा सरकारी नौकरी की जो तनख्वाह होती है, इवन जो क्लर्क की, ओके, बैंक क्लर्क की जो कि ग्रेजुएशन के बाद मिलती है अराउंड 25,000 के आसपास, आपको वहाँ पे 40,000 रुपीज़ तक मिल सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन पे पढ़ाने के। और जितना ज़्यादा स्टूडेंट्स आपके प्लस सब्सक्रिप्शन में आएंगे उतना ही ज़्यादा बेनिफिट आपको होता है, ये टोटली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो बहुत अच्छा स्कोप है, लेकिन आप इसे एक पार्ट टाइम की तरह ही लें और इसका अभी बेनिफिट भी आप उठा सकते हैं। ऑनलाइन के दौर में आपको कोविड नाइन्टीन जो अभी सिनेरियो आया है तो ये सब चीज़ अपने एक रफ्तार पे चली गई है। और मैंने जो है वो ट्राई किया था 2020 में अराउंड अप्रैल के महीने में, ओके, और मेरा फर्स्ट टाइम में सिलेक्शन हो गया होगा। आपको कोई भी टिप्स चाहिए होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा कि आपको क्या चीज़ के बारे में जानना है। और फिर भी अगर कोई डाउट आती है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और प्लीज़ एक बार अटेम्प्ट जरूर कीजिएगा अगर आपका टीचिंग में थोड़ा सा भी पैशन हो और आप इसे प्रोफेशन बना के कुछ अर्न भी करना चाहते हो तो। Okay, so thanks for watching the video, have an awesome day.